अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं जो पिछले वीडियो में बताया था साइन इन कैसा होना है, साइन आउट कैसा कैसा होना है galileo में, जो मैं बताया था साइन इन जैसा मैं एक दोबारा आपको बोलने के लिए आ, साइन इन कैसा होना है, साइन आउट कैसा होना है। तो जब एक्चुअल से साइन इन होता है एस ओ एन, जब S O N sign on होने के बाद जब आपको जो साइन इन ऑन ऑन के बाद आपको रिस्पांस ये आएगा, मैसेज जो आउटपुट आएगा, उस आउटपुट वो है check action code, check action code. जब ये चेक एक्शन कोड आउटपुट आपको आएगा तो उसका मतलब ये है कि आपका टर्मिनल टर्मिनल रेडी से है, यानी मतलब आपका टर्मिनल यूज़ कर सकते हैं। अगरचे इस मैसेज नहीं आया तो दूसरा मैसेज आया तो उसका मैसेज कैसा रहेगा बोलूँगा, वही है, वो एरर मैसेज है। वो एरर मैसेज ये है टर्मिनल इन यूज़, क्या था टर्मिनल इन यूज़। अगरचे ये नहीं आता तो दूसरा एरर ये आता एज आउट, ये दो एरर्स आएंगे। तो इसका मतलब ये है कि आपका टर्मिनल किसी और ने यूज़ कर रहा है, मतलब वो है कि एडमिनिस्ट्रेशन ने आपको एक्सेस नहीं दिया गया है, तो ऐसे एरर्स आएंगे। तो आप इसका एरर्स आने के बाद आप जो करने का मतलब ये है कि आप साइन ऑफ करके फिर दोबारा साइन ऑन जैसा यस ऑन करना है। आपको मालूम है कि साइन ऑन तो उसका स्लैश ये डालना है कि आपका जेड से शुरू होएगा, यानी कोई भी galileo का पासवर्ड, galileo का आईडी जो दिया जाता है तो जेड से शुरू होगा और कोई दूसरा अल्फ़ाबेट ए बी वगैरह, तो वैसा ही आपका आईडी आएगा। अगर नहीं है थ्री कैरेक्टर्स है ए बी वन, यानी sign on Z A B one, ऐसा भी आपको आएगा। और galileo में पासवर्ड चेंज करने के लिए आपका जो वक्त रहेगा चालीस पर पाँच दिन के बाद आप उसका न्यू पासवर्ड चेंज करना पड़ेगा। देखो फ्रेंड्स, अब जब मैं साइन ऑन होते हैं, साइन एस ओ ऑन, और उसके बाद जो जेड से शुरू होता है तो उसके बाद आपका को आपका जो दिया गया आईडी लिखा जाता है। तो ऐसा ही आप साइन ऑफ करने का जैसा S O N sign sorry S O F sign off, ऐसा ही क्या करेंगे तो जेड एच ए Z H A, तो साइन ऑफ हो जाता है। ऐसा ही आपका जो साइन ऑन करने का कोई एरिया कोड है तो उसका एरिया कोड जैसे देना है, देखो जेड, उसके बाद जो है आपका area code G G L four, ये एरिया कोड है, तो दूसरा एच ए, तो एच ए का मतलब आपका पर्सनल आईडी है। ओके, ऐसा ही साइन ऑफ करने का मतलब S O F Z G L four H A, ऐसा ही आप क्या करना है, साइन ऑफ कर देना है। जैसा आप साइन आ, साइन इन करते हैं ऐसा ही आप साइन ऑफ कर देना है।